युहन्ना की प्रकाशित वाक्य अध्याए ए येशु मसी का प्रकाशित वाक्य जो उसे परमेश्वर ने इसलिए दिया कि अपने दासों को वे बातें जिनका शिग्र होना अवश्य है दिखाएं उसने अपने स्वर्ग दूत को भेज कर उसके द्वारा अपने दास युहन्ना को बताया जिसने परमेश्वर के वचन और येशु मसीह की गवाही अर्थार्थ जो कुछ उसने देखा था उसकी गवाही दी धन्य है वे जो इस भविश्य दुआनी के वजन को पढ़ता है और वे जो सुनते हैं और इसमें लिखी हुई बातों को मानते हैं क्योंकि समय निकट आया है युहन्ना की ओर से आसिया की साथ कलिसियाओं के नाम उसकी ओर से जो है और जो था और जो आने वाला है और उन साथ आत्माओं के ओर से जो उसके सिंगासन के सामने हैं और येश्यू मसीह की ओर से जो विश्वास युग साक्षी और मरे हुओं में से जी उठने वालों में पहिलाटा और पृत्वी के राजाओं का हाकिम है तुम्हें अनुग्रहे और शान्ती मिलती रहे जो हम से प्रेम रखता है और जिसने अपने लोहू के द्वारा हमें पापों से छुडाया है और हमें एक राज्ये और अपने पिता परमेश्वर के लिए याजक भी बना दिया उसी की महिमा और पराक्रम युगान युग रहे आमीन देखो वै बादनों के साथ आने वाला है और हर एक आँख उसे देखे वरन जिनोंने उसे बेधा था वे भी उसे देखेंगे और प्रिथी के सारे कुल उसके कारण चाती पीटेंगे हां आमीन प्रहू परमेश्वर वो जो है और जो था और जो आने वाला है जो सर्व शक्ति मान है ये कहता है के मैं ही अलफा और उमेगा हूँ मैं योहन्ना चो तुम्हारा भाई और यिशु के कलेश और राज्ये और धीरज में तुम्हारा सहभागी हूँ परमेश्वर के वचन और यिशु की गवाही के कारण पत्मुस नाम टापू में था मैं प्रभू के दिन आत्मा में आ गया और अपने पीछे तुरही का सा बड़ा शब्द ये कहते सुना जो कुछ तु देखता है उसे फुस्तक में लिखकर सातों कलीसियाओं के पास भेज दे अर्थात इफिसुस और समुर्ना और पिरगमुन और थुआतीरा और सरदीस और फिल्दिल्फिया और लौदीकिया के पास और मैंने उसे जो मुझसे बोल रहा था देखने के लिए अपना मुँ फेरा और पीछे घूम कर मैंने सोने की साथ दीवटें देखी और उन दीवटों के बीच में मनुष्य के पुत्य सरीखे एक पुरुष को देखा जो पाउं तक का वस्तर पहने और छाती पर सुनेला पट का बांधे हुए था उसके सिर और बाल श्वेट उम वरन पाले के से उच्छल थे और उसकी आँखें आग की जौला की नाई थी और उसके पाउं उत्तम पीतल के समान थे जो मानों भट्टी में तपाए गए हो और उसका शब बहुत जल के शब की नाई था और वो अपने दाही ने हाथ में साथ तारे लिये हुए था और उसके मुख से जोखी दोधारी तलवार निकलती थी और उसका मुँ ऐसा प्रज्वलिधा जैसा सूर्य कड़ी धूप के समय चबकता है जब मैंने उसे देखा तो उसके पैरों पर मुर्दा सागे पड़ा और उसने मुझ पर अपना दाहीना हाथ रख कर ये कहा कि मत डर मैं प्रथम और अंतिम और जीवता हूँ मैं मर गया था और अब देख मैं युगा नयुक जीवता हूँ और मृत्यू और अधुलोक की कुझियां मेरे ही पास है इसलिए जो बातें तूने देखी हैं और जो बातें हो रही हैं और जो इसके बाद होने वाली हैं उन सब को लिख ली अर्थात उन सात तारों का भेद जिन्हें तूने मेरे दहिने हाथ में देखा था और उन सात सोने की दीवतों का भेद वे सात तारे सातों कलीसियाओं के दूत हैं और वे सात दीवत सात कलीसियाएं हैं झाल झाल